अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 25, जिसका नाम है Guljarenasim। ये एक मसनवी है और मसनवी किसे कहते हैं मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। हर एक एक चीज़ मसनवी के बारे में बताई हूँ, इसलिए मैं इस वीडियो में मसनवी के बारे में डिस्कस नहीं करना चाहती। डायरेक्ट हम लोग चैप्टर की तरफ हम लोग समझेंगे, ठीक है। Guljarenasim जो है ना, ये एक मसनवी है, मतलब पूरा मसनवी है, लेकिन आप लोगों को इस Guljarenasim मसनवी का एक इक़्तिबास पढ़ना है, यानी कि एक पार्ट पढ़ना है, अंग पढ़ना है। Guljarenasim मसनवी है, पूरा आप लोगों को मसनवी नहीं पढ़ना है, उसका एक टुकड़ा पढ़ना है, अंग पढ़ना है। जैसे कि मान लीजिए Guljarenasim एक फ़िल्म है और फिल्म आप लोगों को पूरा नहीं देखना है, आप उस फिल्म का थोड़ा सा अंश देखना है, पार्ट देखना है, ठीक है, उसको समझना है, ठीक है। तो Guljarenasim का इक़्तिबास आप लोगों के बुक में दिया है। इसको समझने से पहले ज़रा हम लोग मुसन्निफ़ की तरफ चल लेते हैं, उनके बारे में देख लेते हैं, फिर चैप्टर की तरफ चलेंगे और अच्छा रहेगा हमेशा की तरह। Guljarenasim के जो राइटर हैं यानी कि मुसन्निफ़ है, वो है dayashankarnasim। dayashankarnasim का जो रियल नेम है, असल नाम है, वो है दयाशंकर कौल। क्या नाम है dayashankarnasim का रियल नेम? दयाशंकर कौल। इनकी पैदाइश हुई है 1811 ईस्वी को लखनऊ में, ठीक है। इनके वालिद का नाम है गंगा प्रसाद कौल, ठीक है, जो एक कश्मीरी पंडित है। इनके वालिद क्या है? कश्मीरी पंडित। इनका जो है ना इब्तदा में शेर व शायरी से लगाव था, मतलब dayashankarnasim जो थे वो शेर व शायरी शुरुआत में किया करते थे, उनसे बहुत लगाव था इनका। लेकिन बाद में उन्होंने मसनवी लिखना स्टार्ट कर दिया और मसनवी में बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। और फेमस किस मसनवी से हुए? Guljarenasim से। मतलब यही जो गुल-, Guljarenasim मसनवी है ना, यही बहुत ज़्यादा फेमस हो गया और उसके वजह से वो भी मशहूर हो गए, ठीक है। आतिश लखनवी के शागिर्द थे, यानी कि आतिश लखनवी के जो है, आतिश लखनवी जो है ना, इसके स्टूडेंट है dayashankarnasim। dayashankarnasim के टीचर कौन है? आतिश लखनवी, ठीक है। शागिर्द मतलब होता है स्टूडेंट, याद रखिएगा। dayashankarnasim का इंतकाल हुआ था 1845 ईस्वी को। ये हो गया dayashankarnasim के बारे में कुछ डिटेल्स, ज़्यादा नहीं दिया इसमें। अब हम लोग चलते हैं मसनवी की तरफ। मैं आप लोगों को बुक लेकर नहीं पढ़ाऊंगी, अपनी ज़ुबान से ही तशरीह करूंगी, उसका मतलब समझाऊंगी, इस कहानी को मैं बता दूंगी, ठीक है। क्योंकि बुक लेकर समझाऊंगी ना एक एक लाइन पढ़कर तो थोड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा बेकार में, और इस तरह मैं ज़ुबान से ही तशरीह करूँगी तो बहुत ही बेहतर तरीके से आप लोगों को समझ में आ जाएगा और आप लोग खुद से भी लिख सकेंगे, ठीक है। तो देखिए होता क्या है इस इक़्तिबास में, इस पार्ट में, इस पार्ट में ना dayashankarnasim एक परी के बारे में बता रहे हैं जिसका नाम है बकावली। बकावली नाम की कोई परी है, परी जो परी लोग से आती है, शक्तियाँ रहती हैं, देखिए ना सीरियल्स में दिखाता है, ठीक है, परी लोग रहती है। एक बालवीर सीरियल आता था बचपन में, जो, जो मैं जो थी ना तो बालवीर सीरियल को बहुत ज़्यादा देखा करती थी। उसमें परी लोग थी, बालवीर भी था, उसके पास बहुत ज़्यादा शक्तियाँ रहती थी। वो कुछ भी मतलब जादू से कुछ भी मंगा सकता था, ठीक है। तो मैं बचपन में बालवीर सीरियल बहुत ज़्यादा देखा करती थी, तो मैं सोचती थी कि काश मेरे पास भी ये शक्तियाँ रहती, लेकिन अफसोस ना उस उतना दिमाग नहीं था बचपन में। तो बचपन में वो बालवीर सीरियल बहुत ज़्यादा फेमस था, अभी भी देता है शायद, बालवीर देता ही होगा, ठीक है। तो उसमें क्या होता था कि परियां रहती थी, परिजात, और उनके पास शक्तियाँ रहती थी, वो अपना मतलब जो कुछ भी करना होता था करती थी। तो बिल्कुल उसी तरह dayashankarnasim भी ना इसमें परी के बारे में बताए हैं जिसका नाम है बकावली। अब वो जो परी है वो अपने महबूब की तलाश में क्या करती रहती है, घूमती रहती है, अपनी महबूब को ढूंढती है। महबूब मतलब समझते हैं ना, अपना जीवन साथी को ढूंढती रहती है, ठीक है। जंगल जंगल, आकाश पताल, चप्पा चप्पा छान मारती है अपने महबूब को, कहीं नहीं मिलता है। वो जो परी रहती है बकावली, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती है, मतलब अपने महबूब की तलाश में परेशान हो जाती है। और उसके महबूब का क्या नाम रहता है, ताजुल मुलूक, ठीक है। बकावली नाम की परी रहती है, यहाँ पर याद रखिएगा, बकावली नाम की परी, और इसके महबूब का क्या नाम रहता है, ताजुल मुलूक, ताजुल मुलूक, ठीक है। इसकी तलाश में ये पागल फिरती रहती है, मतलब परेशान रहती है, चप्पा चप्पा छान मारती है बकावली नाम की परी। तो फिर इसे कोई बताता है कि तुम जाओ जैनुल मुलूक की मतलब मुल्क में जाओ, शहर में जाओ, जैनुल मुलूक नाम का कोई बादशाह रहता है उसके मुल्क में जाओ, वहीं पर तुम्हारा जो महबूब है ना ताजुल मुलूक, वहीं पर मिलेगा, कोई बताता है बकावली को, ठीक है। बादशाह का नाम क्या रहता है, जैनुल मुलूक, जैनुल मुलूक, याद रखेंगे, यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है। ताजुल मुलूक इसके महबूब का नाम है और बादशाह का क्या नाम है, जैनुल मुलूक, ठीक है। तो बकावली अब जाती है जैनुल मुलूक के शहर में, उसके मुल्क में जाती है, ठीक है। जब वहाँ पर जाती है तो वहाँ का नज़ारा देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है ये परी, ठीक है, बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। वहाँ पर चारों तरफ चहचहे रहते हैं, चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ। वहाँ पर बाग में जो है ना, बगीचे में फूल खिले रहते हैं, हर तरफ लोगों में अपनापन देखकर मतलब ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और अपना रूप बदल लेती है। रूप बदल कर एक लड़के के भेष में आ जाती है। रूप बदलना देखे है ना, वही बालवीर सीरियल में ही दिखाता है, उसमें भी परियां रूप बदल लेती है थी, ठीक है। और उसी तरह बकावली भी क्या करती है, अपना रूप बदल लेती है। आजकल सबसे ज़्यादा सीरियल्स में इच्छाधारी नागिन रूप बदल रही है, नागिन वही ना रूप बदल बदल कर और मतलब घूमती फिर रही है सीरियल्स में। तो यहाँ पर बकावली जो है वो भी अपना रूप बदल लेती है परी की तरह, परी का रूप मतलब बदल कर एक लड़के का वेश में आ जाती है, लड़का लड़का बन जाती है और उस बाज़ार में घूमने लगती है, उस शहर में घूमती है, ठीक है। तो वहाँ के जो बादशाह है जैनुल मुलूक, उनकी सवारी आती है, तो जैनुल मुलूक का नज़र ना उस लड़के पर पड़ता है, वही लड़का जो मतलब परी जो है बकावली लड़का बनकर घूम रही है, बकावली पर ही पड़ता है जैनुल मुलूक का नज़र। तो जैनुल मुलूक जाते हैं, यानी कि ये जो सुल्तान रहते हैं बादशाह, ये जाते हैं उस लड़के के पास यानी कि बकावली के पास, और बोलते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम किधर से आई हो, तुम्हारा चमन किधर है, तुम्हारा घर कहाँ है, ठीक है। तो वो जो बकावली रहती है, जो लड़का के भेष में रहती है, वो बोलती है मेरा नाम फ़ारूक है और मेरे वालिद का नाम फ़िरोज़ है, ठीक है। अब लड़का के भेष में है तो लड़का का नाम ही ना बताएगी, तो अपना नाम क्या बताती है, फ़ारूक, और अपने पिता का नाम क्या बताती है, फ़िरोज़। तो फिर जो वहाँ के सुल्तान है ज़ैनुल मुलूक, वो क्या पूछते हैं, पूछते हैं कि अच्छा ठीक है, तो तुम्हारा चमन किधर है, तुम्हारा वतन किधर, आखिर तुम कहाँ से आई हो, तुम्हारा घर कहाँ है, ठीक है। तो फिर वो जो लड़का रहता है यानी कि वो परी रहती है फ़ारूक, अब मैं यहाँ पर उसको फ़ारूक बोलूँगी, लड़का बोलूँगी, ठीक है। तो फ़ारूक जो रहता है वो बोलता है कि अगर मैं फूल होता तो अपने चमन का नाम बताता, मैं तो एक गरीब लड़का हूँ, ठीक है, गरीब इंसान हूँ, और गरीब इंसान का कोई घर नहीं होता, कोई शहर नहीं होता, कोई मुल्क नहीं होता, ठीक है। मैं एक फ़कीर हूँ और फ़कीर का उससे घर से क्या काम, छोड़िए मतलब गांव का नाम, ठीक है। तो ज़ैनुल मुल्क इसके बात को सुनकर बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं। फिर पूछते हैं तो फिर बताओ तुम्हारा मतलब यहाँ पर आने का कोई वजह है, इस शहर में आने का कोई वजह, कोई कारण है? तो वो जो फ़ारूक रहता है यानी कि जो परी रहती है वो वो क्या बोलता है, बोलता है क्या कि नहीं, मेरा किस्मत यहाँ पर लेकर आया है, वो फ़ारूक बोलता है। तो फिर ज़ैनुल मुल्क जो सुल्तान रहते हैं वो पूछते हैं तो फिर बताओ तुम मुझसे कुछ मांगना चाहती हो, तुम्हारी कोई मांग है? तो वो जो फ़ारूक रहता है परी, वो क्या बोलता है कि नहीं, मैं बर्दाश्त करने वाला इंसान हूँ, मैं बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करता हूँ, मैं परेशानियों से नहीं घबराता, मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो फिर ज़ैनुल मुल्क ना उस फ़ारूक नाम के लड़के से बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है उसके बातों से, और ज़ैनुल मुल्क सुल्तान जो है उस लड़के को अपने घर लेकर जाते हैं, ठीक है, अपने महल में लेकर आए और वहाँ के वज़ीर बना दिए। मतलब वो, वो जो परी है, जो फ़ारूक नाम से लड़का बनी है, अब उस शहर का, उस मुल्क का एक वज़ीर बन गई, ठीक है। वज़ीर बनने के बाद सभी लोग अब आए उस वज़ीर से मिलने लगे जो कि एक परी है। सभी लोगों के लिए वो वज़ीर बन गई थी, लेकिन वो अपने आप में एक परी थी। अब वहाँ पर वो जो परी रहती है बकावली, वो सबके लिए तो वज़ीर रहती है, लेकिन अपने आप के लिए वो परी रहती है और वहीं पर वो रह जाती है, उसी शहर में रहती है, उसी महल में रहती है, और सबको, सबके लिए वज़ीर बनकर वो काम करती है, लड़का बनकर, और अपने आप में वो परी रहती है और अपने आप में परी बनकर अपने महबूब को उसी शहर में, उसी मुल्क में ढूंढा करती है, ठीक है। तो वो दोनों काम करती है, वज़ीर बनकर भी काम करती है और अपने महबूब को भी ढूंढा करती है, अपने जीवन साथी को, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का जो ये इक़्तिबास है, पार्ट है, एक टुकड़ा है मसनवी का, ये कंप्लीट होता है। अब ये Guljarenasim ये एक अलग मसनवी है, ये आप लोग पूरा मसनवी नहीं पढ़े, मसनवी ना नहीं समझे, ये एक इक़्तिबास था, टुकड़ा था, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का ये इक़्तिबास कंप्लीट होता है। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं और उसको समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए मैं निकालती हूँ।
हम्म, चलिए स्टार्ट होता है मारूजी सवालात से, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। सबसे पहला सवाल है, नसीम का पूरा नाम क्या था? तो नसीम का पूरा नाम था दयाशंकर कोल। तो दयाशंकर ऑप्शन नंबर सी जीम में है, दयाशंकर सिर्फ लिखा है तो ऑप्शन नंबर जीम लगा दीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, नसीम कहाँ पैदा हुए? तो नसीम पैदा हुए थे लखनऊ में, ऑप्शन नंबर सी यानी कि जीम ही में है लखनऊ, वहाँ पर टिक कर दीजिएगा। तीसरा सवाल है, नसीम की मसनवी का नाम क्या है? तो नसीम के मसनवी का नाम क्या है? Guljarenasim. ये कितना नंबर ऑप्शन में? Option number B, option number B लगा दीजिएगा, Guljarenasim. चार नंबर सवाल है, शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे? तो शायरी में नसीम किसके स्टूडेंट थे? तो आतिश लखनवी के शागिर्द थे, स्टूडेंट थे। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी में है आतिश, ठीक है, लगा दीजिएगा। पाँच नंबर सवाल है, नसीम का इंतकाल कब हुआ? तो नसीम का इंतकाल हुआ था 1845 ईस्वी को, ऑप्शन नंबर बी में है, बे में है। अब बात आती है मुख्तसर तरीन सवालात की, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, ज़ेर निसाब मसनवी में किस वाक़या को नज़्म किया गया है? यानी कि ये जो आप लोगों का मसनवी है Guljarenasim, इसका जो आप लोग इक़्तिबास पढ़े, इसमें किसके वाक़ये को, किसके कहानी को बताया गया है? तो इसमें बकावली की कहानी को बताया गया है कि वो आती है, बकावली और ज़ैनुल मुल्क की कहानी को बताया गया है, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे? ज़ेर निसाब मसनवी में बकावली नाम की परिज़ात के वाक़ये को नज़्म किया गया है, ठीक है। दूसरा सवाल है, नसीम का पूरा नाम क्या था? तो नसीम का पूरा नाम था दयाशंकर कोल। तीसरा सवाल है, नसीम की पैदाइश कब हुई? तो 1811 ईस्वी को लखनऊ में। चार नंबर सवाल है, नसीम के मशहूर मसनवी का नाम लिखिए। तो उनके मशहूर मसनवी कौन सा है? Guljarenasim. पाँच नंबर सवाल है, नसीम के वालिद का नाम क्या है? तो गंगा प्रसाद कोल, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की। सबसे पहला सवाल है, सिन्फ़ मसनवी पर पांच जुमले लिखिए। आप लोगों को बताना है कि मसनवी किसे कहते हैं, जो कि मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। जब मैं चैप्टर नंबर 24 पढ़ा रही थी तो उसी में बताई हूँ कि मसनवी किसे कहते हैं। आप लोग देख लीजिएगा और मसनवी पर पाँच सेंटेंस में लिख दीजिएगा कि किसे कहते हैं। दूसरा सवाल है, बकावली अपने महबूब की तलाश के लिए क्या क्या करती है? तो बकावली अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश में चप्पा चप्पा छान मारती है, जंगल आकाश पताल सब एक कर देती है, चारों तरफ घूम घूम कर अपने महबूब को ढूंढती है और परेशान रहती है, ठीक है। तीसरा सवाल है, ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में पहुंचकर बकावली को क्या महसूस हुआ? मतलब ज़ैनुल मुल्क की शहर में, मुल्क में पहुंचकर बकावली को कैसा महसूस हुआ? तो बकावली को बहुत खुशी महसूस हुई क्योंकि वहाँ पर चारों तरफ चहचहे थे, लोगों में अपनापन था, वहाँ के बाग बगीचे में शगुफे खिले हुए थे, ठीक है। और मतलब वहाँ पर जाने के बाद बकावली को बहुत ही ज़्यादा खुशी और एक तरह से सुकून महसूस हुआ, ठीक है। अब देखिए चार नंबर सवाल है, नसीम की मुख्तसर सवानह बयान कीजिए। नसीम के बारे में बायोग्राफी बताना है, ठीक है, उनके बारे में आप लोगों को बताना है, तो आप लोग पाँच दस सेंटेंस में बता दीजिएगा, हो गया। पाँच नंबर सवाल है, बकावली के किरदार पर पाँच जुमले लिखिए। बकावली जो कैरेक्टर है इसमें रोल प्ले कर रही है, इसके बारे में, इसके किरदार के बारे में आप लोगों को लिखना है।
अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है ज़ेर निसाब मसनवी का खुलासा कीजिए। ये आप लोग अभी मसनवी पढ़ें, जो कहानी मैं आप लोगों को बताई उसका खुलासा बयान करना है, जो मैं आप लोगों को ऑलरेडी खुलासा बयान कर दी, पूरा कहानी तशरीह कर दी, तो आप लोग खुद से सजा कर लफ्ज़ों को लिख दीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है dayashankarnasim की हालात पर तफसीली रोशनी डालिए। dayashankarnasim के बारे में, उनके हालात और ज़िंदगी के बारे में आप लोगों को बताना है। 10-15 सेंटेंस में आप लोग लिख दीजिएगा dayashankarnasim के बारे में, ठीक है। तीसरा सवाल है dayashankarnasim की guljarenasim का तनक़ीदी जायज़ा लीजिए। ये जो dayashankarnasim है अपना मसनवी लिखे हैं guljarenasim, ये आप लोग अभी पढ़ें, इसमें आप लोगों को क्या सही लगा क्या गलत लगा आप लोगों को जायज़ा लेना है, बताना है, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 25 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 26 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।